नमस्कार, poonamkijhatpatrasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को कस्टर्ड फ्रूट सेवइयाँ बनाना सिखाऊंगी। दोस्तों, ये, ये एक स्वादिष्ट और लोकप्रिय डेजर्ट है जो भारतीय रसोई में विशेष रूप से खास मौके पर बनाई जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक छोटी चम्मच मैंने देसी घी को डाला है और इसमें आधा कप मैंने सेवई को डाल दिया है और इसे लगातार चलाते हुए इसे गोल्डन ब्राउन सेक लेना है। और अब मैं इसमें लगभग डेढ़ लीटर के लगभग मैंने दूध को डाल दिया है और सेवई को हमें दूध में अच्छे तरीके से पका लेना है। और एक कप मैंने दूध को लिया है और इसमें दो बड़ा चम्मच कस्टर्ड को डाल दिया है। दोस्तों, क्या आपको पता है ब्रिटिश उपनिवेश काल के दौरान भारतीय घरों में कस्टर्ड को अपनाया गया और विभिन्न भारतीय मिठाइयों में इसे मिश्रित किया गया। अच्छे से इसे घोल लेना है ताकि कोई लम्स ना रहे। और कुछ फ्रूट्स भी ये देखिए मैंने लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये देखिए सेवई भी हमारा लगभग पक चुका है और दूध भी थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। और अब मैं इसमें ये जो मैंने कस्टर्ड को घोला था इसे धीरे-धीरे डालूंगी और इसे लगातार चलाते जाऊंगी, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएगा और ये हमारा जो कस्टर्ड फ्रूट सेवइयाँ हैं वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। और अब मैंने वन फोर्थ कप के लगभग चीनी को डाल दिया है। चीनी आप इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। और ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो चुका है क्योंकि इसमें मैंने कस्टर्ड को डाला है और ये लगभग तैयार हो चुका है। और अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसे थोड़ा ठंडा होने दूंगी। ठंडा होने के बाद ये जो कटा हुआ फ्रूट्स है इसे मैं सेवई में डाल दूंगी। ये देखिए एक एक कर सभी फ्रूट्स को इसमें डाल देना है। दोस्तों, यदि आप फ्रूट्स नहीं डालना चाहती हैं तो आप नहीं भी डाल सकती हैं, ऐसे भी काफ़ी ये स्वादिष्ट लगता है, लेकिन फ्रूट्स डालने के बाद इसका स्वाद और बढ़ जाता है। इसे चमचे की सहायता से फ्रूट्स को मिला लेना है। ये देखिए मैंने इसे मिला लिया है और अब मैं इसे एक बर्तन में डाल दूँगी। ये देखिए कितना लजीज ये हमारा बनकर तैयार हुआ है। और इसे मैं फ्रूट्स से थोड़ा डेकोरेट कर लेती हूँ ताकि ये दिखने में काफ़ी अच्छा लगे, मेहमान आए तो तारीफ़ करते हुए ना थके। तो दोस्तों, ये हमारा फ्रूट कस्टर्ड सेवई बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks.